इंटरी पास बीटी डांसर नमबर वन एंटरी पास वो तो नहीं है फिर तो आप अंदर नहीं जा सकते अंदर जाने के लिए या तो इंटरी पास चाहिए या फिर कृउम मेंबर वाला काड़ अरे भाई मेरे बेटी डंसर नंबर वन में राधिका राधिका माने तब तो आपके पास गेस्ट पास होना ही चाहिए दिखाए ने वो तो नहीं है लेकिन हमारे पूरी फैमिली अंदर बैठी है मुझे लेट हो गया आप एक काम किजिए फोन करके किसी को बाहर बुलाईए और फिर पासले के अंदर चले जाईए वो नहीं है मेरे पास मुझे जाने मैंने कहा ना कि बीना पास का मैं किसी को भी अंदर नहीं छोड़ सकता या तो आप पास दिखाओ नहीं तो घर जाओ नहीं ऐसे जूटे बारे बना कर अंदर घुशने वाले बहुत देखे हैं मैं जूटा किसको कह रहे हो तुम्हें बोला मैं जूटने बोल रहा और आप तमीद से बात किजिए अच्छा मुझे तमीद सिखाओ गे हैं यहां का सिक्यूरीटी हूँ में और तुम हो गोल मैं सचिन मैं सचिन, सचिन माने आए सर, आपकी सब रहा देख रहे हैं आए तैक की कॉल सचिन अरे शुकर करो तुम्हें धक्के देखर यहां से बाहर नहीं निकारा बड़ा है सचिन चलो निकलो यहां से अरे मूँ कहाँ देख रहा है वो निकलो मूड भैंकर और इस सीजन के पहले स्टैंडिंग ओवेशन अती सुन्दर जै जै शिव शंकर क्या बात है भाई क्या परफॉर्मेंस दिया है असली कामपिटीशन तो प्रिया के अर्जुन और मेरे तारा के बीच मतलब मतलब अर्जुन और रादी का में ही रही सीधा हमारे जजुस के पास चलते और उनको पुछते अर्जुन तुमने अभी अभी कहा कि तुमने कभी होली सेलिबेट की नहीं लेकिन इस परफॉर्मेंस में जिस एमोशिन्स और फील के साथ तुमने परफॉर्म किया हम तो बिलीव ही नहीं कर सकते आज जो तुमने परफॉर्म किया इट वस फेंटास्टिक फेंटाबिलस तुपड़े जैसे प्रॉप्स के साथ ऐसे गाने पर ऐसा डांस करना बहुत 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 ही मुश्किल होता है तुमने बहुत अच्छा डांस किया और स्टेप्स तो कमाल के थे यह परफॉर्मेंस मेरे लिए पांच पे चार कथा अगिवाद एमके यह यह तडाकेदार परफॉर्मेंस थी तडाकेदार मैं कुआँ मसालेडार कर अज़ा परफॉर्मेंस था अहा क्या बात है भाई अज़ बात है जिसकर आपने बॉलेवर्ड और हिपप का फूजन किया वाँ तबस ब्रीगुड अगर यहाँ पर होते ना इस प्रेशन होते है तो अगर यहाँ पर रॉषन होते है तो उन्हे इतना पसंदा आपका दाश के त्या बोलुड और यहाँ श्री जी ने आपकी तारीफ है की यह आपकी एनरजी आपका प्रेशन्स आपका स्टेज कवरें सब चीज बैंग वाँ था अब इस सबसे इछी बात जो आप में लगती है कि आपके परफेक्ट महनत और टैलेंट का कॉम्बो पैको अब आप लोगों का अर्जुन के साथ जबर्दस कॉम्पिटिशन है अर्जुन यूर परफॉर्मेंस वर सुप्रीम यह हम तीनों की राय है अब एक्सपेक्टेशन बढ़ चुकी है और आपको और महनत करना पड़ेगा बेस्ट अवलाग चीर्स अर्जुन आज का अंगार तो भाई आप ही हो मतलब पर्फेक्ट डेफिनिशन में अंगार थेया थैंक यू सो मच मैं थैंक यू सो मच बेस्ट लुक्ट अग्यम थैंक यू सर् अर्जुन के इस तडाकेजार परफॉर्मेंस के बाद एक चोटा सा एक मुनना सा चोटा सा ब्रेक बनता है मिलते हैं ब्रेक के बाद इंडियास नमबर वण डांसिंग शो डांसर नमबर वन पे अगर आर्टी ने मेरे हाथ में ये फाइल देखकर कुछ पूछा तो मेरे पास कोई जवाब नहीं होगा इसे अभी बंध ही रहने देती हूँ येस क्या लग़ता है क्या लगता है हमारे डॉप त्री कंटेसिन कौन होगे ओ लाइफ लाइन क्या टांस की है डॉपॉड टाइपस अले मेने तो वसामने से सीखा लेकिन अगर तू नहीं होती न तो नहीं कहर पाता हुग हुग आज अरज्ण की लाइफ लाइफ लाइन बनके तारा आ गई मैंने क्या किया पहले तु तुने मुझसे बद्रकवाली बुतल ले ली अगर नहीं लेती तू मैं उसमें तक जाता है और दूसरा अगर तू मुझे ना समझाती मतलब क्या होता है उतना अच्छा नहीं नाच पाता अच्छा तो अब मैं भी लाइफ राइम बन गई थांक यू वो मुझे अब एक बात बता तारा तेरे को कईसा पता लगा कि मैंने ड्रग नहीं लिया था तूने कई समाना क्योंकि तुमने कहा इसलिए मैंने एक बारी बोला और तुम मान गई हा पता ही कहा लाइफ रही मुझे लग रहे ना आज सुम टॉप नुमबर बन बन है हाई है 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 तुम थांग के ओगवा ना लाइफ लाइन मैं नीम्पू पानी बजुआती हो बाई करेंडी सर शलिकी में ना मुंबाई का है। मुम्बाई की गंदियो में पला बढ़ है। जंगल का राज चलता है सर यहां पर कदम कदम पे एक नई जाल को तोड़ कर आगे बढ़ना पड़ता है यहां पर तू कहना क्या चाता है वही जो आप समझ रहें सर अरा मुझसे इतनी प्रैक्टिस कराने के लिए न सर थेंक यू मैं स्टैब भूली नहीं पाया देखता हूं तू कितने राउंद बच पाएगा अब अभी आपका परफरमेंस है ना आप हमें all the best बोल रहे हैं तारा गलती कर दी आपने क्योंकि आपकी तो यही विश्थी ना हमें शो से निकल जाए आपकी लाइफ से निकल जाए पर अब जब आप हमें best wishes दे चुकी है तो हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि हम best परफरम करें और हाँ अगर गलती से इस राउंड में हम बच गए ला तो आपकी जिंदगी की सारी टेंशन्स की जिम्मेदारी हमारी को कितारा जी कला कार ऐसे भी होते हैं इसके बास रादी का तैका परफॉरमंस है तो में सचिंदा कर सबात नहीं कि अब तो मैंनों को फोन किया बिदाने पर वो अठाई नहीं रहे है और कोई और है बेनी जिसको मैं फोन कर से कून सबात करने के लिए हाज का दिना बहुत पूरा होने वाला है अरे सचिंदा दात मुंबई में इतने सालों के बाद अरे पहचाना नहीं क्या मैं उमेश शिंदे बैंडा में जहां प्रीहलसल करने आते थे ब्रेक के बाद आप सबका सुअगत है एक बाद फिर से डांसर नामा altствен के राओंड टू के आखरी पड़ाव में अलस्च अब तक हमारा डांसर नामा ओन का शोव एंटेटेनिंग और रंगीन तो था ही लेकिन यह आगे भी उतना ही ऑंटेटेनिक और रंगीन हो गा ढगल इस मंच ने सिर्फ हमें हमारा हुनल दिखाने का मौका ही नहीं बलकि एसे लोग भी दिये हैं जो जिंदी की भर के लिए हमारी फैमिली बन चुके हैं जैसर कि Paddy सर, Paddy सर हमारा confidence बढ़ाते हैं Paddy सर नहीं होते हैं, तो पता नहीं हम क्या ही करते हैं और आर्टी सर, आर्टी सर हमारी inspiration है, उन्हें हम अपना godfather बोलते हैं, बस हम तल से paddy सर और आर्टी सर को thank you बोलना चाहते हैं, ए लड़की बहुत चलाक है, very very smart, very smart, और हम भगवान से यही प्रात्ना करते हैं, कि स्टेज पे जो हमारे तीन आइडिल्स हैं, श्रीलेखा माम, एंके सर और मिश्का मैं, बस उनके सामने बहुत सारी हिम्मत और ताकत दे, पागि हम अच्छी सी performance कर बाएं, क्या बात है, अंगार, अंगार ही अंगार, दिविया, आपने तो दिविया चमतकार कर दिया हैं यहापे, चलिए पूस्ते हमारे जजजेस से उनको आपकी performance कैसी लगी, तिविया, बतल आप करजब करती हूँ, बहुत अमेजिंग परफॉमेंस दिया अपने हाँ, और यह जो आपने घूमर और काल बेलिया दुनों साथ में किया है, बहुत अच्छा दान्स किया है, क्या खुबसूट लग रही हैं याप, वाँ, I'm just totally smitten by you. मिश्का जी, आप बताईए, मुझे लगता है M.K का ध्यान डान्स से जादा कॉस्ट्यूम्स और क्लॉप्स पे था, I'm really sorry to say Divya, पर मुझे आपके परफॉमेंस में यूनों वो बात नजर नहीं आई, वो X-Factor नजर नहीं आया, movements भी दिखे-दिखे से लग रहे थे, कुछ नयापन नहीं था, sorry to say that. मिश्का को डान्स के बारे में इतनी जानकारी है, ये जानकर बड़ी हुशी हुई, मेरे लिए ये परफॉर्मेंस, सुपब, very, very, very good. Thank you ma'am. And one more thing, ये जो costumes आप पहन कर नाच रही थी, कमाल के costumes है, मुझे बहुत पसंद है. Thank you so much. दादा, उपर वाली की डेया से मैंने तीन डान्स टूडियो खोल लिया. यहाँ पर सब लोग मुझे पहचानते हैं. अरे चलिए ना, आपको शूटिंग दिखाता हूँ. अरे एक नंबर का शो है ये, आईए मेरे साथ. पेदाने, फोन दे. दाई, तुझे कुछ दिखाना है. बिना सचाई के, गला नहीं, गलाकार नहीं. बिना सचाई के, हम किसी के, दिल तक पहुंच नहीं सकते. सचाई नहीं तो, उनर नहीं. गला और गलाकार की, कदर नहीं. अब हमारी अगली परफॉर्मर है, सातारा से, कथक कुईन राधिका. उनर थुड़ा कम हो, रियास थुड़ा कम हो, चल सकता है. लेकिन पिना सचाई के, सब बे मतलब है, हमेशा याद रखना. और ये नवरात्री के सारे रंग लेके आ रही है. लेकिन इससे पहले दुर्गा मा अपना रूप ले, इनकी बेटी हम से कुछ कहना चाहती है. लेट्स हाव अ लुक. तेरे बाबा ने कथ्थक की धरोहर तुझे सौपी है. अभी है घूंगरू, उस धरोहर को आगे बढ़ाने का आशिरवाद समझ ले. जानती हूँ तुप्रेण की शान्ना है. आज मैं मां दुर्गा के सामने अपनी कला अपना डांस पेश करूंगी मैं चाहती हूं कि दुर्गा मां मुझे अपना आशिरवाद दे और मैं अच्छा डांस कर पाऊं इतनी शक्ती दे मैं कौन सा डांस करूँगी? ये मैं बताना नहीं चाहती बस मैं चाहती हूँ कि ये डांस करके अपने जजजिस का और आप सबका में दिल जीत लूँ बस तारा तु मुझे अल्दे बैस नहीं करेगी अपने बाबा भी उसकी लाइब परफॉर्मेंस देख पाते अल्दे अल्दे कि इसका मतलब मेरा इशक सही था रादिकाहर तारा सचिन की बेटिया है तुए काम कर सरगम करके दिखा बाबा वो मेरा पहर बहुत दुख रहा है वो मोच आगी बेटा वो शहर हो शोड़ा देता है उसकी अपनी ताकत है जैसे भवर उससे बचना अज्बN केसे डाहर मेरे बाहर फ्रमभा उससूर सवार बल्यू अज्शन झाल झाल